असलाम लेकुम खावातिकनों हजरात क्योजे मोटर पाकिस्तान की तरफ से आप लोग खोशाम देद कहते हैं इस वक्ता मौझूद है इसलामबाद में जाने मने यूट्यूबर और जाने मने ट्रेवलर बाइकर हसाम एहमद अवान साहब मेरे साथ मौझूद है इसलामबाद क्योंगर हम लाएक करने में जानने के लिए उनके जो है वो एक्स्पीरियंस के बारे मैं जानने के लिए चुके उन्होंने रीसेंट ली क्यूजे मोटर की बाइक है कुछ महीनों पहले क्राची से के शिफ्ट हुए है और क्यूजे पे तो उस हवाले सामने के साथ रिव्यू लेने आए हैं हसाम भी कैसा चला है तूरिंग सीजन राइडिंग सीजन यह अपने भी रिसेंटली कुछ टूर्स के इसके बारे में बता हैं जब से पहले आखो इसलामबाद में वेलकम हैं थैंक कराची से मार्शला अल देवे आए हैं और सीजन बहुत कमाल चल रहे हैं थिंक के मैंने लास्ट पूरा साल में थिंक 40,000 किलोमेटर्स कर गया हूं मैं पहले बनेली थी मेरे पास 251 उसका फिर मैं इस पर शिफ्ट हुआ ओके इवेंच्वली जादा पावर दार इस परस्पेक्टिव से पिछला जो पूरा साल जो गुजरा है ना समझेंगा आई भी ना समझेंगा था पंदरा मिंट घर में बैट के तोड़ा स्वारी एनर्ज पर मैं इस लास्ट इस यर के शुरू में मार्च फेबरीर में में कराची आया तो 45-100 km का हमारा मेरा को एवेंच्वली प्लान था कि मैंने गवादर जाना पूरा गवादर करना है कुछ हालाद की वाई स्कूर्टी वाई से पर मैंने उसको सिंध की तरफ डावर्ट कर लिय अब मैं अपने अंके बंद कलता हो ना मुझे एक रोड याद है इस रोड से जाना है कराची और वहां से आगे नगर पार करा तो अब जादा तर लाइफ टार गुजर रही और एक ट्रैवलर की लाइफ इससे जादा यह होती है कि वो घर में कम और रोड पाड़ों में जा साथ अपनी डाइट पर फोकस नहीं कर साथ है तो उसको मुझे थोड़ सा कॉंपरमाइस करना पड़ा लेकर मैंने का यह साल में डेडिकेट करना है साही है यूट्यूब कभी चैनल माशालला बहुत जबरदस चल रहा है आपका तो बेसिकली यूट्यूब कॉंटेंट के यूट्यूब का में फोकस है या ट्रेवलिंग इस यूर अच्वल पैशन देखें मैं बाइनेचर या बाइपैशन आइम अगर मुझे आज यह कहना पड़ है आप मुझे कहा है असाम भाई आप निकलें तो शायद मैं निकलू शायद मैं निकलू गूमने का शौक है लेक अगर कॉंटेंट के लिए निकलता भी ना लेकिन अब जब करनी शुरू किया और स्पेशली जब मोटो ट्रेवलिंग तो फिर इसकी अडिक्शन हो गई है तो कॉंटेंट के लिए तो ज्यादा तर बहुत सारी फील्ड भी होती है जैसे कि फूद व्लॉग भी हो सकती है य कॉंटेंट का शॉग था प्लस आपकैले कि अपनी इसमौ को एक्स्प्लोर करने का आपकैले और मतलब मैं अप्राइबरल इसा Southern माच अशना तर्वल का किया अपने भी तो आपको आपको आप बता सकते है कि इतना बंदे को मजा आप जब अधैला अधे तो आपकैले को करता है तो यह experience in its own है बिल्कुल ऐसा ही है traveling से जार एक experience और जो चीज learning मिलती है वो शायद किसी और experience नहीं मिलती है और हम सब एक दूसरे से connect इस category के लोग इस industry के लोग एक दूसरे से connect पहले हम traveling touring के हवाले से करते हैं देन फिर हम bikes और other categories आपको मैं यूटूब पर देखा था कराची काराची के तूर किया मैं आपको वहां पर देखा है तो अच्छा आप कॉंटेंट बनाते हैं अब जब आए हैं तो मुझे लगी नहीं कि हम first time बिल्कुल ऐसा ही है अच्छा हसाम भी रिसेंट्ली आप Benelli's TRK 251 I guess आप शिफ्ट ह क्यों हैं QJ motor 600 SRT 600X के ओपर कैसा रहा experience थोड़ा bike के हवाले से बताईए कि कहा कहा इस bike को लेकि अब तक सफर कर चुके हैं जब से कराची से निकले हैं और कैसा experience क्या आपकी एक honest review and suggestion आपकी क्या क्या recommendation जरा मैं observation जाना है मैं बिल्कुल पहले मैंने start किया था Suzuki के 150 मेरा पहला उसके बाद पर मैंने अपगरेट किया बैली 251 पे भी मैंने का थे 35,000 km या और थिक ठाक चला एँ और जोईगी उसके बाद फेर मैं और मेरा यगीन करने कोई प्लैन नी था प्लैन को लेने से पहले कर अब इसको लेने करने करने कितनी कमाल मशीन थी और इस नहीं कि मैं इ इतनी जगों पर टूर पर गया हूँ, बड़े लोगों में से पुछाए है कौन सी बाइक है, बड़े लोगों कुछा है इसकी रोड प्रेसंस बहुता है, लोग बूछते हैं कौन सी बाइक है, तो फिर मुझे खुल के मैं बदाता हूँ, तो 251 मेरे पास थी बनेली, मैं बड़ा सेटिस्फाइड था, पावरवाइस उसको में नलतर, लेक्स तक लेके गया, हर चेगा लेके गया, बड़ा इंजॉय किया उसको उसके बाद जब मैं इस मार्च मेरा प्लान बन के है, मैंने कराची जाना है, वो गवादर जाओ को मैं 351 kms सक दोस्ता है, मैं वाधर खीक था, दोस्तम से जा गया, हम लोग बीच हे बैठेवािय था, तो इसमी अथा मैं अझे करें किया हम बल्के बालिक के भोरउ किया में कियो करें किया के बल्कों ऑनेस भात शोरू यहां को सब्सक्रीद उनागा उननेस बात पता हमी उसके अब मेरे माइड में जो ब्रैंड का इमेज है और उस वक्त क्या था मैं आपको दोना का डिफरेंस बताया तो अब जब में वहां पर गया चलो यार होता है आप पंधना सो दोजार किलोमेटर चला गया असलामा से कहा तो आपको मेंटेनस करानी होती है यूबिंग जो अनिफ लाला से मुलाकात वही जो ऑनर है क्यों पाकिसान में इतना अच्छा उन्होंने मैं उनकी कुर्टीसी की वएसे कैन यू बलीव उनकी क्याम आज वी दोस्नों करते हैं तो यार कि लाला की कर शूबिंग यह है यूजियमें यूजियमें यह उनकी स्किल है और औ चनके बहुए रिकन चीमें वहाँ दिखा आपके रखा एक संप वज्टी है, तो मैं तो मैं सेत्व होई राया है, तो मेश सुच व्हाला के राखता। अभी की पत्यूर हम लिए जोए दोस्त, हमके सानब घूंपे बढ़ दोस्त अब मैं तो बीच पैन हिसले दोस्त मेरे दोस्स साम भाई, मैं आगा तून भाई आप दोके मैं जून हो चला है जा में लिया रहे हो आजाम इस अगि ऑन आजी दीज्र हो, जे लिए भाई में लोके ठीक, तो मैं मैंने लालों ने में किया यह दो वो मुझे बाद में बता है कि चाय में उसने कुछ मिलाए वाता क्या आप जरूर कुछ मुलाए तो अलम्दोलला फिर उसके बाद खैर ये के अमने प्रचेस की वहां से सारा कुछ करके मामलात तो बाइक लेली अब अल्ला का शुकर ये हुआ कि मैं कराची तक कराची से आगे अधा टोर बागी था मैं थरपारकर आपके जाना था तो मैंने वह इसको इसको एंजॉय किया थरपारकर हाईवे पर लोगों को नहीं बता लोग कभी उस तरफ गई नहीं है कराची से कर आप इंडिया की लोग मेरे उस पर जाकर देखेंगा तो जम के बाइक चलती थी लिटर्ली और मैंने इसको वह जो एंजॉय किया कौन कौन से सफर इस पर कर चुके हैं ये लेने के बाद कराची से तरपारकर नगर पारकर पूरी सीपकी हाईवे की वापस वहां से पर होते हुए जितनी पा जहार और कराची के आउडियंस में उनकी जो फीड़बैक में बहुत डिफरेंस है बिलकुल है सभी अब जब मैं कराची आया और जब हम तरपारकर गहते है तो वहां पे उनने जो बादर के पर प्लीस बैठी है उनने हमें आपको सख़ए पदा है तो आपको से पहले गिय कराची में थरपारकर सो के मैं कराची में अंदर एंटर हो मुझे भी वह फिगर जहाद है मैं इतनी आई-कैचिंग लोग देख रहे हैं वह जारे मेरे साथ भी यह मैंने भी एक्स्पिरेंस के हैं चुके मैं खुद भी साटी 5600 वाली वह चला रहा हूं जो इसका लोवर व जहां भी जाके बाइक खड़ी उती साथ में कोई भी बाइक सो ना वो पब्लिक आके इन्हीं आगे बात करेंगे कोंपूलिट से मैं करूंगा जरू खोल गे लेकिन एक्जास्ट नोड लोग नॉर्मली से कंपेर का देंगे पहर पहले वाले को पूरा कम्प्लीट का लोग कराची ने खरोलता वे अधर पार करेंगे कराची न्दूरून को बीडियो में ऑने कराची को लोग काडीया विडियो बना रहे हैं इस नहीं बाइगे फिर वहाँ से इसलाम बा दब पर इंद र्यों का मेरा से इसलाम बाद पिर अनु के अंधर टूर से इस पर प्योर सारी फंडर वैली और उससे पहले जितनी रोड की बुरी हालात है वहां पर एक नाम है कि रोड बन रही है पूरे इस ट्रैक में एक बंदा लगा था थाग तो अगला सौसाल में जा रोड बननी है अगला थी कोई नी सालों सुन रहे हैं और वो जो डिल मशीन एक बंदा रहा है पूर ट्रैक में बाइगा एक बंदा रहो तो दस बारा घंटे की राइड में तो वह हमने किया लोग जागे कॉंटें देख पदेशाले कि मैं किस टेरियन की बाद कर रहा हूं वापे पर वहां से खूम के पूरा लूप लेकर अस्लामद वापस आये अब जो मैं रिसनल्टी ट्रैक की है विए मैं पिछले दो हफते पहले आया हूं मेनिमर्ग का नाम बड़ा सुना था बड़ा यार कमाल जागा है तो मैं आई चलो चलते हैं हम सारे अपने ब्रदर्स का एक तो वहां पर ऐसी ऐसी मादब के रफ टरेंज स्पेशली आप गूगल पर सब्सक्राइब करें करें रट्टू वैली रट्टू वैली बेसिकली जो है वो में जो आपकी अस्तोर वाली रोड़ा उसे ऑफ शूट है मतलब इतना बुरा ट्रैक है कि मैं तो श्याए दुबार उसके लिए फोकस नहीं है लेकिन अगर आप में थोड़ी सी स्किल है तो आप पाकिस्तान के आपको मैं कहता हूँ 85% 90% ट्रैक्स जो के नॉर्मल ये बंदा देखना चाहता है आप हर पाड़ की चोटी पर जानी सकते हैं सब्सक्राइब आप हर पाड़ की चोटी पर जाओ मैं कुछ है मैं कोई चीज हूँ और मैं टूर कर रहा हूँ वड़ा इस पर बैठके आप एक और वाइब में चले जाते हैं तो अगर ये कहा जाए कि बखली बलुचुस्तान भी रह गया आपका इस बाइक के ओपर जब से यह ली है तो विदिन स्पैन और फॉर मंश फाइ क्योंकि आप बैनली के भी उज़र थे और मेरा खाल है कि आप शॉच रहे थे कि 502 पर शायद स्विच करने का तो हूँ सडिस्फाइड यू आर मतलब कितना आपको लग रहा है कि मेरा एक अच्छा डिसेशन साबित हुआ मेरा क्यूजे को लेने का आपको अभी लेने के आ मैंने 502 लेनी आपको मैंने थोड़ी से पहले बता रहा है कि मैं 502 लेक असलाम वासे कराजी पहले जाने का सोच रहा है लेकर सिरफ शोरूम पर यगीन करें दो तीन बाइक है गए 502 X बड़ा अर्सा हमने देखी है क्योंकि इससे पहले मार्केट में आई है बड़ा नाम उसने मार्केट में को उसवकत कोई competitor नहीं था तो अच्छा प्रोड़क्त था लेकर अब जब कॉम्पेटिशन में में जब क्यूजे आया और क्यूजे नहीं तनी यह मैं आपको बता हूंग अचला कि किस तरह की तरीके से उसे सहोग ना आ अगे है तो मेरा था कि जिए 502 X लेकर जानी है बजट सब रेडी था मैंने लेनी थी जब शोरूम पर जाके मैं बैठा हूं यगिन करें तो ओवरवेट और प्लस सीट हाइट यह दो मेजर फेक्टर से के ओवरवेट होना कूंगे देखें और जो मर्जी का लें आप प्रेजन्स तो होती है लेकिन वेट ब बड़े लोगों ने मुझे गाता कि यार फाइट लेकर फाज जाओगे सीधी बाद है और मैं अनुस रवदार हो को कि मझे क्या हुआ कि कि जिसने फाइट टू ली अभी भी जाके सीधी बाद है लोग इसको वेरिफाय कर साथे हैं पांच-पांच लाग लास में सेल गारे अब ऐसा नहीं कि मैं बराई कर रहो बनेली मैं खुद ओन किया और बनेली 702 X अब भूद भी बनेली 251 का यूजर रहा हूं जो 502 को स्किप कर दिए तो 702 अब उन्हें लाँच कि अ इसकी प्राइस क्रेटिगरी में उसमें 502 का पास भी नहीं आती अच्छा और वो फिर म एच्छा पास नहीं कर सकते तो आभ इसकी सब्सक्रेट आपया में अच्छा लग पर प्राइट उप स्कान्ता है किर गाट वगल के एच्छा कि घृगन बैख कर ल arriv है को अभी जिंदी की में आहीं चैलो कि में खुछ है दो तीन साल बारी बनेलिंगें अभीको सी이지 अ करलो दिल प्राइमिली इस वैसे आया कि इसकी सी थाइट और इसका वेट 502 का वेट बहु साथ है हुआ है दोग भी थाइट निने करने भी धूंड कि लिवकृसा उब या नोन हंगो प्रोग आदे नाखि करने कि कर शेति होपनद के सम और कंप मrимо 2i अच्छा का हुआ कई चाब के सित है प्लास डिल ऊपनेली कीब्रेक्स का था और वेट 8 वेट ने बरनेर कीद इसक longevity दिजिए प्रेइली के आपनी उसकी ब्रेक्स है तो यह जी। नहीं isso Agraph g जो आहिं कहने से कुछे को समज्ज नहीं है तिए क्षा एंपे ब्रेइ bud इजो करें आपके जो ढफिक त्क रचण बहुत प्रॉठ रए सब्सक्राइब सब्सक्राइब अरी कि सब्सक्राइब कि प्रॉडरियम एक तो सब्सक्राइब करेंम एंग्した इतने सॉफ्ट है तो वह मैंने खुर एक्स्पीरियंस भी कर लिया नॉट दे नीरस में जागे तो मादब ब्रैंबो की प्रेक्स आपके लिए के वाई भी किसके शॉक्स थे और इसका डूल चैनल एबीस तो उसमें भी है और प्लस सबसे बड़ा मेजर फैक्टर जो के आप क है ठीक है मेरे लिए कुछ चीजों के प्राइरिटी डिफरेंट होगी वरसी एक बंदा जिसने साल में एक तफ़ा निकालनी है बस शॉक के लिए अब मेरे लिए क्या इंपॉर्ट था कि यार मैं रोट के ऊपर खड़ा हो जो जनाब इसकी वो त्यूब पंचर हो जाए इस में ट्यूब नहीं है यह ट्यूब लेस इसके रिम्स हैं और प्लस फोक्स रिम्स जो के ब्यम डव्यू की डेड़ लाग डेड़ की सवक रोड की जो कि फाइटीन अंड़ जेस में आ रहे हैं जी तो इन्होंने जनाब इन्होंने दे दिये और अच्छा उस वकत तक बनेली कर लेंगे जाए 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 जो इन्स्टेंट पंचर होता है तो इसमें मदलब ट्यूब नहीं है और प्लस फोक्स रिम्स थे मेरे पाद जो पहले 251 उसमें भी ट्यूब नहीं थी तो मैं तो वह उसको एंजॉय कर रहा था लेकिन उसके अंदर ऐलोय रिम्स थे इसके इं तो मुझे वह एक और बंदा रोड पर आया सुने का सर आपका वह दोस्ट पीछे रहे कि मैंने क्या वापिस यह पचला पॉट हो में लगया उसका वह अलॉय रिम्स थे वाइस हम लें जो चीज़ें एडवेंचर फेस किये पार्ट अडवेंचर रहें लेकिन फिर मैंने र पावर में कोई अपको कमी महसूस हुई आपने स्पेक्स की रिसर्च की होगी डेफिनिटली लेने से पहले आपने देखा होगा पावर स्पेक्स से अपने किये हैं HP, NM सारी चीज़े देखी होगी कहीं कुछ कमी कोई लेक्नेस महसूस हुई है honestly कि this is under power और या कोई चीज क कमी है कि यह होता तो जी बहतरी नहों जाता है या कोई चीज ऐसी मैं तो 251 से मैंने 600 पर अप्गरेट किया तो मुझे क्या पावर कम लगनी थी मुझे तो मैंने तो जितना इसको मैं अभी तक चैरिश करू हूँ मैं तो आम तो आपने घर से भी निकलता हूँ तो एंजॉ लेकिन जो मेरे दोस्चार जो नें 502 ओन की है वो इसे बैठे है क्योंके उनके लिए वो नई जी मशीन थी ओनोंने तो स्टेट अवे वो शॉक थे क्यार मदलब मज़ा आया इसका तॉर पर इसका हर चीज इसका जो रिस्पांस है तो बहुत बेतर प्लस एक्सास नोड एक यूप का तो स्टेट जाथ से अवे पर इसका नोड आपको यह पुल बाइन जाए और आपको यही विए घ्सफोम सर्ट रेस तो लोग पूरी दूनिया में रिए को प्रेस करते का इसका प्रएज चा बढ़ अच्छा है वो लेकि इसका मैना सुन नहीं तो से भी बहुत अ अभी पंजाब में इतना ज़्यादा नहीं हुआ है, इसकी इतने ज़्यादा हमारी उस तरह से नहीं हुई है, जिस तरह के competitors की हो चुकी हुई है, तो कहीं खुदाना खास को ऐसा कोई तरह तो नहीं है कि दिल में कि बनेली का अलेडी structure पाकसान में अवेलेबल है और QJ भी बड़ी स्पीट से ग्रोग कर रही है, तो मेरे माइंड में जो सिरफ एक हांच था क्या अभी QJ की अवेलिबलिटी हो जाती है, तो जब अफिशली जब company यहां पर है, तो पार्ट की तो वैसी भी tension नहीं होती है, तो बेशा कराची से क्या होगा, दो दिन में आ जागा, इतना ही फरक पड़ेगा ना, उस और तो फरक पड़ता है नहीं है, तो यहां पर यहां पर लोगो QJ का पता नहीं है, इसलामबाद में रॉडटनी में मुझे जितना नाम बेनली है, तो मुझे जब इसको मैं इंट्रड़्ूस कराते हूं, तो मैं लोगो बताता हूं, यह QJ की पेरंट कंपनी है, पर लोगों को मुझे बना रहे हैं अर अपने नाम से इनको घर से उठाके लाएं अगवा करके के जी इनका एक इंटर्वियू करता तो लोग आपको इन कंप्लीट सा लग रहा होगा बढ़िए जहरे पूरा कंप्लीट सेट है अल्मोस्त कराची से लेने के बाद कितना किलोमेटर अपने चला ली होगी इतना अभी तक सफर किया ह मैंने यह ली थी 9,000 पर अभी हो गई है 17,80,000 आपके लिए तोड़ा से यूज में ली थी तोड़ी से यूज में ली थी थी ठीक है और यह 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 बाइक परसनली खुद अनीफ लाला खुद यूज कर रहे थे उनके अपनी फुद चलाएगी तो आपने रेडी स्टॉक मे अपन कर लिया माशाला से और सारा गुंगुं के और अवो भी पाड़ों में हाट पर में लिए 10,000 में जे होई 10,000 में सुम्ति अधरा कमें वो तो इससे हो या जिससे भी हाथा होना था किसी से भी हो जाता है, हुआ बैसलिए था कि हम लोग सुबा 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 निकल चैन लूब करते हुए, डबल स्टेंड लगांगे, अनफॉर्चुनलिटी आप अच्छा मेसिज आपके भी वीडियो से जाएगा, या कभी भी अगली अल्ला ने बचा ली, मतलब कि अच्छा अगे अगे से असारी फिर दोबारा हील हुआ, स्टेचे जोग वाए गोश वापस आया, तो वह बेसिकली गेर में डालके, लुबिंग कर रहे थे और अगली अगली आगे, और उस वाका मुझे कोई पैन नी फील होई, बिल लास्ट दो हफते पहले की बात है, या अपका मिनी मर्क के टूर पे कुछ हाथसा हुआ, उसके बारे मैं मैं बदें क्या हुआ, मतलब किस तरह वो पेश आया, बिसकली मिनी मर्क को मैंने बताया कि, ओवर रास्ता कोई टफ नहीं है, लेकिन उसकी आफशूर है, वो सब्सक्राइब हो गया है, और प्लस मैंने चिता आग इलकित का टॉफ ट्रैक पहले किया था, तो वो बेसिकली जो हुआ गया कि चोटी सी पकडंडी थी, मेरे लोग जाके चैनल पर देखेंगे, आग पोटेज में जाल सते हैं, वो लोगों को बड़ा एक चीज़ और एक पांच पॉट टॉर लीड था वो बस वो एकडम से यहां पर पतर आया और पतर से मेरा पांच जैसी उस पर बालनस आउट वहा और मेरे बाइक से गिरी तो वो लेफ ट्रैड की तरफ गिरी तो और वो प्रेश कार्ट बेसिए लिए पहले अच्छी स्लाइड की वाइसे तो कि हर चीज एक स्पैसिफिक टरेन के लिए होती है तो इसकी जो स्पेशलिटी है मैं यहां को मैंने शुरू मैं यह नहीं है अगर आप दो फोट वाली ट्रेल पर जा रहे हो तो इसकी तो इतनी वेट ही नहीं है तो बेसिकली वो एक मन्दा ना फ्लो में होता है जो आपका आपके अंदर एडली लीन होती है वाज निकालो लेक से पहुंचो तो वो विद्नी फ्लो कुछ भी हो साता है लेकिन जिस में आपको मन्दा आइकन बैट कजी से जगह पर मैं इसको लेकिया हूं पाकिसान में बहुत कम राइटर्स है इसको लेकर गया हूं बाद मेजर ली अगर एक बंदे ने गरानी है और इसको जैसी से ट्रेंस में लेकर गया हूं तो यह देखने में बहुत लगती है लेकिन जब इसे बैठते हो और जो जो बंदे ने थोड़ी है मैं तो पांच आर किलोमेटर भी चलाई वेन पाड़ों में पाड़ों की बिसली वह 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 व और भी वीडियो देखोँ तो उसकी नी बन थी तो इसकी बाइक का तो कोई कसूर ना वाना उसको अगर मैं अगर मैं उसको आपकर पार्ट वाड़ों जो अवाले से अवेलेबल हो गया वह अपकी जो भी रेपलेस्मेंट थी इसमें बेसली एक सेंसर होता है इसमें एक सर् अबनेको एक सर्मय काप्र जी उसकी बीए एक सेंसर मेलिया है कि अब जाफके उच्ट अच्पों जिए अगर एक दालन बेस्मांग करता है मैं और उसकी अगा कीं .... को निए आप, नी वो... तो से लितल मेंगा नहीं है .. हुमेजान से टीफो में भी वद्टीप में रखर टीफानों से, अला के आपके व छो मुझे कि जड़ाँ मashें किसी कि अीँच्छा कंगा। कि ज़िछा आपके वाइक्च झाले की।छ रहें हैं .. तो अफरीका टूइन हो गया, यामा टेनर है, यह दुनिया के नाम है, बड़े फेमस नाम है, अडवेंचर टूरिंग में, वहाँ अविसी बात है, इसके प्राइस काडिगरी में नहीं तो 85-90 लाइक के बाइक हैं, ठीक है, लेकिन अगेन बात यह है कि जिन नहों ने, जिन क अगेन अगेन बागी कुछ नहीं हुआ, जाकर चोट लगी है, लेकिन वह खेर अवेलिबल होगी और आपका चल गया और बाइक चल लिए, मुझे अगर पता होता है, हुसाइन भाई क्या करी इतना रेडिली अवेलेबल है, मैं यह यकिन करें, वहीं पर सकर्दू महीं अगेन करें, मैं इसको जीपों पर रखके लाया हुँ ना, उसका मज़ा है और यह जार एक हाती की साइज का जार है, बाइकों की दुनिया में इसको एक हाती सफयादा ही बोलते है, इसका साइज और इसका जंबो लुक जिस तरह से पाकिसानी मार्किट में पिछले कुछ स सालों में, एस्यूव इसका क्रेज और जिस तरह से वह एवल वा कि लोगोंने अपनी गाडियों पर को पहले पोस्ट कोविड जो है वो लोगों ने जब ट्रेवलिंग शुरू की अपनी गाडियों पर और लोगोंने हर एक ट्रेंड बन गया कि घरमे का स्यूव होनी चाहि इसलिए इतना ज़ाद बूम मिला हुआ है इसके दो तीन चीज़े हमने मिस्की है जो कि बताना वर्चेट है पहली चीज ही है कि देखें इसका जो डिस्प्ले है जो 502 के अंदर आप जितने भी इंडिया की रिव्यूद आपके देख लिए है वो कहते है यार इस इनोंने इस इसके अंदर आपने मुबाइल से इसको क्नेक्ट करके गूगल मैबस लेकिन उसमें प्रॉब्लम है वो आप कहलें कि इस वीचर यह मैं अब जन्मन बाबता है मैंने इसको अपनी पूरा जोहर लगा लिए इसको मैंने करने के लिए नहीं नहीं वा मेरसे तो वह अन पेपर लेकिन मैंने इंटरनेट पे देख यकिन करें बाल से प्याद कर ली है अब अब तो मुझसे नहीं हो चाहिए यकिन कर से तो लेकिन यह को चाहिना से एक टेक्निशन भालेंगे जो आपके कर पेज़े लिए लेकिन वह फीचर इसमें अवेलिबल है और इसकी बेकारता बैस लेकिन हेलोजन लेंप से आगे इसकी आगे थो बहुत अच्छी है इसके LED लाइट से आगे तो जब आप सामने से बनेली आ रही होते हैं 502 XC में बात कर रहा हूं कि वह हमारा point of reference है तो उसका अगर आप देखें जब उसकी एक हाई बीम और जो उसकी नॉर्मल भीम है और जब आपने वह नॉर्मल ही जब अगे बात कर दो एक अगर तो बंदा आ रहा है तो जो बंदा आ रहा है इसको फील होता यार इसकी तो एक light खराब है वह कानी है जिसरा मेरे 2x1 में भी यही था तो बोला अब आप उनको बताओ नहीं भाई इसका डिजाइन ही ऐसा है कि ज इसकी जो फरंट इसकी नोज देखें इसका जो पूरा जो फरंट है इसका तो कोई मैच नहीं है तो 502 एकसर डेफिनिटी बहुत सूपीर है हां जो 702 लांच किया उसकी अब उसकी बाताव इसकी इस काटेगरी की नहीं है एक लास्ट फाइनल एक ऑनिस बिल्कुल मैं कोई करूंगा इसको कैसा देखते हैं जो मार्केट में इस वक्रिवेल कर रहे हैं बनेली चुके बहुत पहले आज चुका था इसलिए उसने मार्केट पहले अपनी बना ली है इन सारी क्याटेग्रीज में इसपेशली एडवेंचर बाइक में टीयार के 251 एंड 2502 अब अगें CF मोटो भी आरहा है कोफ करके भी है और बाकी भी है ब्रैंड जो आ रहे है तो इस वक्यूजे को कैसा कॉम्पेटिटर के तौर पर कैसा देखते हैं और क्या रिकमेंड करते हैं देखने वालों को सुनने वालों को कि क्या ऐसी चीज है जो कि किसी एक को किस बाकी दूसरों प कोई आप कहलें कि 8-9 million की रीच रही है, जब मैंने इसको पोस्ट किया है, कि मैंने न्यू बाइक बनाई, तो जब इतनी ओर्डियंस मुझे ट्रस्ट करती है कि उजय के परस्पेक्टिस है, क्योंकि इसलांगबाद की रीजन में मेरा मेरा सबसे पहला बंदा मैं ही था जिसन कमाल भाई का सारा, क्योंकि वो light weight होने की वास है, अच्छा, अब अगर मैंने दुबारा decision लेना हो कि मेरे पास MT 450 का option हो, तेक है, इसके लावा तो option ही कोई है, 30, 30, 32, 34 lakh की category में, इसके आपके पास क्या option है, या तो आपके पास ये है, ठीक है, या आपके पास 502 है, या ती 26 और 32 का ये, 6 lakh का फराग होगा, अभी की price में, 2024 में, अब यह है कि अगर मैंने दुबारा लेना हो, मतलब मैं स्टेलिस पर जाओंगा, कूंकि यार, देखें, मतलब कि there is no replacement for the displacement वाली बादा, और पावर 600 CC और 450 CC में जमीना समान का जाओंगा है, अगर आपको लगता कि मैंने enjoy करना है, मैंने पाकिसान घूमने है, और 99% और 80% और जगे कह लें, जो traveler होता है, वो एक stages से गुजरता है, तो वो पहले क्या होता है, वो पहले गाड़ी में घूमता है, पनी family के साथ, वो में में अरिया उसके बाद क्या होता है, वो कहता है, अब इसके मुझे और रिलीव करने के लिए, और अनदर experience करने के लिए फिर वो बाइक पर आता है, मुझे लग रहाए आप में परी स्टोरी बता रहे है, अच्छा, अब उसके बाद की stage क्या है, अब इसके बाद की stage क्या है, और stages के आपने डिफाइन करना है, और सबसे आपके लिए बाइक अब क्या है, अब क्या होता है, जब आपने सारे पाकिसान के major areas देख लिए और especially off-roading कर लिए major, फिर इसरी जाती है, जो कि प्योर पागलपन होता है, कि मैंने इंडिवर करना है, और पाड़ों के चोटियों पर पहुंचना है, और उसके बाद क्या होता है, मैंने trails करनी है तो यह ऐसा नहीं है, कोई एक बाइक सबसे बेस्ट है नहीं, आप पहले बना को डिफाइन करें आपके कोई सी क्रेगरी के ट्रेवलर है, उसके साब से मार्केट में बेस्ट प्रडॉक्स करें, और मैं जिस क्रेगरी में हूँ, I think मेरी चॉइस के लिए, I think यह बेस्ट पिलाज, मुझे, नहीं, इन्शालला आने वाले दिनों में देखेंगे कि इसका क्यूजे मोटर पाकिस्तान का जो है, वो नेटवर्क आइस्ता इस्ता पंजाब में एंटर हो रहा है, और इस बहुत अच्छी न्यूस पंजाब के कस्टमर्स के लिए, देखने वालों के ल इस फक्त वो नेटवर्क नहीं है, तो मेंटेनस के हवाले से कुछ लोगे सोच सकते हैं कि मिंटेन कराने कराची कैसे जाएंगे, तो वो मसला भी हाल होने जा रहा है, इंशालला आप देखेंगे कि बहुत ही जल्दी यहां पे सर्वेस सेंटर्स कुलने वाले है, और इंश अगला कहा का सफर प्लान करने हैं, कहां आगया जाने का इरादा है विंटर्स में, अब आर विंटर्स के सर्वें सफर के हावाले सब्सक्राइब करने का इस साल नहीं मैं अग गया हो ट्रेवलिंग से 40,000 मैं अब नेक सीजन तक आपके सब्सक्राइबर नोट करने जी अब आपको वीडियो शैद देखने को नहीं मिलेगी अगले सीजन में ट्रेवल टूर करने का कर रहे हैं, इस सिंद आ आपको बना नहीं तरफ बलुचिस्तान आजाएं तो अच्छा उप्शन है तो वहां पर दुआ करें को इंटरनाशनल अल्ला कर रहे है को बना बंजा इंशाला हमारे दुआ है खोद आपको और शॉक्सेस दे एंशाला इस फिल्ड में और जादा से ब्सक्राइब कर आदा इसका रिविव दिया कुछ तोफेत आए कुछ समीनियाज आपके लिए लेकर आये थे यह क्यों जो मोटर की कैप है आप ओपन कर सकते हैं और यह चुक्कि विंटर सीजन आ रहा है तो क्यों मोटर का यह खोडी आपके लिए इंशाला उमीद करतें कि यह वाला डालॉक मेर इनंड करेगे और शॉंहां आपको ने किसी सफर में इंशाला कर देखेंगे एसी व्यार की ऊपर उमेद करें कि मिले और जाद timely कि यह उपर सफर करते रहें इंशाला खवातिन वाज़ात ये था हे